फ्रेंड्स, आज हम ग्रिल के बारे में कुछ बात करेंगे। क्योंकि हम ग्रिल में नॉर्मली जो कलर लगाते हैं, रेड ऑक्साइड लगाते हैं। रेड ऑक्साइड का विभिन्न टाइप का कलर आता है, आपके मन पसंद आप जो भी कलर ले सकते हो। दोस्तों, तो मेरे video में ज़्यादातर क्वेश्चन आता है कि कि हम रेड ऑक्साइड मारते टाइम क्या मिक्सिंग करेंगे। दोस्तों, ये ज़रा सी बात है, आप रेड ऑक्साइड में तारपिन नहीं तो थिनर मिला सकते हैं। थिनर कैसे मिलाएंगे? जब तक आपका थिनर मोटापन, बहुत मोटापन रहेगा, ब्रश में नहीं जाएगा तो बहुत मोटापन रहता है, तो आप थिनर या तारपिन यूज कर सकते हो। आपके एरिया में जो कोई भी मिलता है, आप जाकर दुकान को, पेंट के दुकान पर जाकर आप ले सकते हो। और ज़्यादा नहीं मिक्सिंग करने का, थोड़ा-थोड़ा मिक्स आप कर सकते हो, ब्रश जैसे वो चल सके। तो ये तो मैं गोल्डन कलर मार रहा हूँ, लेकिन आप ग्रिल को मारते हैं तो ये सब कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आपका लोहा, आपका जो कि ग्रिल बहुत पुराना है, तो आप पुराने ग्रिल को पहले से पेपर मारकर पूरा साफ कर लेना चाहिए। वो जो कि जंग होता है उसको निकाल देना चाहिए। उसके बाद आप सर्फ ये सब यूज करके उसको पूरी तरह से निकल निकालने के बाद प्राइमर करके आप डबल कोट ये करना चाहिए। ऐसा करने से बहुत बढ़िया रहता है। फ्रेंड्स, आप ग्रिल को कलर करते हो तो आपको एक इंच का ब्रश चाहिए, ज़्यादा ज़्यादा तो बड़ा नहीं चाहिए। एक इंच का ब्रश में बहुत अच्छा होता है, आप एक इंच का ब्रश ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपका ग्रिल बहुत पुराना है, जो कि चिप चिप की तरह निकलता है पेंट, पुराना पेंट, उसको अच्छी तरह से आप निकाल देना चाहिए। वो चिप चिप पूरा निकाल देना चाहिए ब्रश में रगड़ कर, नहीं तो घिसाई पेपर हमारा मोटा सा घिसाई पेपर आता है हम ग्रिल को घिसाई करने के लिए, वो पेपर लगाकर आप पूरी तरह से निकाल देना चाहिए। पूरी तरह से निकालने के बाद ही आप पेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरा कुछ टिप्स था। मेरा आशा है आपको ये video अच्छा लगा होगा। तो कुछ आपके मन में क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं ज़रूर आपका आंसर दूंगा।